नुमेरिकल करते टाइम या कोई भी सवाल करते टाइम इस तरह की सिचुएशन में आके एक बच्चा अटक गया ठीक है अब इसको कैसा किया जाए उसका नाम दानिश था चुरों दानिश अटक गये हैं तो दानिश की नाम के कई रड़के होंगे जो अटक जाएंगे आप इ तो अब आप देखिए यह दिखा है 3 into 4 upon 3 ठीक है यही चीज नीचे भी लिखिए और यहां प्लस टू लिखा है समझ में नहीं हो क्या करें देखने में डरा होना दिख रहा है उससे कोई फरक नहीं पुड़ता आप इस फोकस करिए आप इसे फोकस ऐसे कर सकते हैं यहां प बचपन में कुछ देखा इस तरह का 3 से 3 कड़ जाएगा क्योंकि मंटिपलाई लगा है ना 3 वंदा 3 3 वंदा 3 यहां इसा भी कर सकते हो 3 4 12 12 upon 3 3 से 12 को काटो के 3 वंदा 3 3 4 12 ठीक है तो इसको आप क्या करिए इसको फोकस ना रखना 3 वंदा 3 3 वंदा 3 कड़ गया उपर बच 2 1 4 वंदा 4 नीचे नीचे का वन लिखते नीचे लिखो चाहीन लिखो ठीक है चलो लिख दो अगर दाधाद दिक कते हैं लस्टु आप 2 की नीचे भी तो कुछ है वन चुपावा है कुछ नहीं थो नहीं तो बन चुपाए ठीक है अब याली लाईन अपॉन वाली खीच ल कि अब क्या करें तो नीचे 11 है कि लगा होता है तो दीनोमेटर का लेते हैं ठीक है छेना बचा फॉर प्लस चार दौछे हो गया चार दो शे हैं यहां पर यहां पर वन ना मानो अगर ना मानो तो अच्छा ही है आप प्रस या मैनस होता है तो नीचे वाले नंबरों का लिए बनी आएगा फॉर में से टू गिया तो यहां भी कुछ करना ही नहीं होता है जब सेम डिनोमेटर होता है जो उपर लिखा भी कर दो जो फॉर में से टू गिया टू बचा आप देखो वन लगाने कोई फायदा हुआ से मुल्टिप्लाइगा टूपिकल बनाना निचे रहे लिगन बनाना पड़ गया वन सिक्स्वाइब दा सिक्सवाइब लागा अब यह बचा अब बचा थैसे अब लिखता है तो नहीं लिखते है उपर वन बचता वन अपान थ्री आथ अधा ना मज बूरी हो जाती है नीचे थ्रीके हर नंबर के नीचे दुन लिखाई रहेता है चाहिए यूरो लिखा वान टू थ्री कोई भी नंबर है उसके नीचे वान चुपा होता है आट्माटिक ली ठीक है